Hello guys, welcome to our YouTube channel your code coach. So आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है। आप सभी को जय श्री राम, जय श्री कृष्ण, जय माता जी। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था फोर्थ मेथड जिसका नाम था जावा कमेंट्स, ठीक है। तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है, आप जाके पहले वो वीडियो देख लीजिए। तो आज का हमारा टॉपिक है फिफ्थ मेथड, जिसका नेम है Java structure and Java first program. तो आइए देखते हैं कि जावा में स्ट्रक्चर कैसा होता है, प्रोग्राम का स्ट्रक्चर कैसा होता है। स्ट्रक्चर यानी कि कोई भी हमें प्रोग्राम रन करना है तो ये स्ट्रक्चर के बिना हम प्रोग्राम को रन नहीं कर सकते, ठीक है। तो आइए हम स्ट्रक्चर जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया है कि क्लास डिक्लेरेशन। जावा में एक क्लास तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। क्लास के बिना हमारा प्रोग्राम रन नहीं हो सकता या हमारा प्रोग्राम हम लिख नहीं सकते, ठीक है। तो हमारा ये क्लास डिक्लेरेशन सिंटैक्स ही यहीं से स्टार्ट हो रही है, क्लास डिक्लेरेशन। तो उसकी सिंटैक्स क्या है? Public class, class file name. ये मैंने जो पी वन रखा है वो मैंने क्लास फाइल का नेम दिया है पी वन, ठीक है। क्या है क्लास डिक्लेरेशन, उसकी सिंटैक्स है public class, class file name, फिर कर्ली ब्रेसिस कर देना है। फिर नेक्स्ट आता है हमारी मेन मेथड। मेन मेथड क्या है? तो public static void main string args. String में ऑलवेज एस कैपिटल होगा वरना एरर शो होगी, ठीक है। तो आपको ये ध्यान देना है कि स्ट्रिंग में हमेशा एस कैपिटल होना चाहिए। फिर से हम देखते हैं तो कि हमारी मेन मेथड है public static void main string args, ठीक है, स्ट्रिंग में एस कैपिटल। फिर हमें करली ब्रेसिस कर देना है। फिर यहाँ पर क्या लिखा है कि प्रोग्राम लॉजिक गोज हियर. सबसे पहले हमारा क्या, क्या आता है, क्लास डिक्लेरेशन आता है, बाद में क्या आता है, हमारी मेन मेथड आती है, और मेन मेथड के अंदर ही हमें पूरा का पूरा लॉजिक्स लिखना है। हमें जो भी प्रोग्राम्स लिखने हैं वो सारे के सारे कहाँ पर लिखने हैं, मेन मेथड के अंदर। मुझे कोई भी फॉर लूप चाहिए, इफ़ एल्स चाहिए, स्विच केस, कुछ भी मुझे लिखना है, कुछ भी लॉजिक्स मुझे लिखना है तो वो मैं कहाँ लिखूँगी, मेन मेथड के अंदर, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं curly braces open and close है, तो उसके अंदर मैं पूरा का पूरा लॉजिक लिखूँगी। आपको समझ में आ गया। मैंने यहाँ पर एक प्रिंट करवाना था तो उसके लिए मैंने क्या यूज़ किया, System dot out dot print L N. तो इसकी मदद से मैं ये हेलो your Code Coach में प्रिंट करवा दूँगी। कोई भी सेंटेंस हमें जावा में प्रिंट करवाना है तो उसके लिए क्या यूज़ होता है, system dot out dot print L N. तो यहाँ पर भी एक ध्यान देना है कि सिस्टम में एस कैपिटल होना चाहिए और आपको ये एल एन दिए दिया गया है तो एल एन एक न्यू लाइन के लिए आपको एल एन दिया है, ठीक है। अगर एल एन नहीं लिखते फिर भी आपका प्रोग्राम रन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये न्यू लाइन पे आ जाए इसीलिए मैंने यहाँ पर एल एन किया है। तो system dot out dot print L N की मदद से मैं ये पूरा का पूरा सेंटेंस प्रिंट करवा सकूँगी। तो आइए हम देखते हैं कि हमारा आउटपुट क्या आया है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा आउटपुट क्या आया, हेलो your Code Coach. जो मैंने यहाँ पर प्रिंट करवाया था वही मेरा आउटपुट में आ गया। तो आपको समझ में आ गया कौन सी बात ध्यान देनी है। Public class, class file name, string में एस कैपिटल होना चाहिए, सिस्टम में एस कैपिटल होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर एक नोट दे दी गई है मैंने, मैं आपको दिखाती हूँ नोट। ये बहुत इम्पोर्टेंट नोट है कि class name and file name must be same. तो मैंने आपको कहा कि ये आपकी क्लास फाइल नेम है, पी वन है, वो क्या है, क्लास फाइल नेम है। तो मैंने यहाँ पर पी वन दिया, आप कुछ भी दे सकते हो यहाँ पर नेम, डेमो दे सकते हो, ठीक है, कुछ भी आप दे सकते हो। ये पी वन इसीलिए क्योंकि प्रोग्राम वन है, ठीक है। तो आप कुछ भी यहाँ पर नाम दे सकते हो, लेकिन यहाँ पर आप जो नाम दे रहे हो, यहाँ पर आप जो नाम दे दे, दे रहे हो वही नाम आपको जब आप फाइल सेव करोगे तब आपको देना है। यानी कि हमारी क्लास फाइल नेम और फाइल नेम दोनों के दोनों ही सेम होने चाहिए। अगर सेम नहीं आते तो हमारे प्रोग्राम एरर आ सकती है, ठीक है। मैंने यहाँ पर इसीलिए लिखा है कि class name and file name must be same. देखिए यहाँ फाइल नेम जो कि मैं पी वन डॉट जावा से मैंने प्रोग्राम को सेव किया है, तो यहाँ पर भी पी वन दिया और पब्लिक क्लास पी वन, तो यहाँ पर भी मैंने क्लास फाइल का नाम क्या दे दिया, पी वन। तो ये दोनों के दोनों ही सेम है। अगर दोनों के दोनों सेम नहीं होंगे तो आपका प्रोग्राम नहीं रन होगा। तो आपको तीन बातें ध्यान देनी है, कौन सी, एक क्लास डिक्लेरेशन के समय जो आप क्लास फाइल का नेम दे रहे हो वही आपको फाइल, फाइल सेव करते समय देना है। बाद में यहाँ पर स्ट्रिंग में एस कैपिटल होना चाहिए, स्मॉल करोगे तो प्रोग्राम रन नहीं होगा। फिर यहाँ पर सिस्टम में एस कैपिटल होना चाहिए, तभी आपका प्रोग्राम रन होगा। तो आइए हम आज का ये स्ट्रक्चर और हमारा फर्स्ट प्रोग्राम हम प्रैक्टिकली रन करके देखते हैं। हम ये भी देखते हैं कि मैंने एस स्मॉल किया तो क्या आता है, ठीक है, यहाँ अलग-अलग फाइल का नेम है तो क्या एरर शो होती है, हम सारी की सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकली देखते हैं। आइए।
तो सबसे पहले हम हमारा नोटपैड प्लस प्लस ओपन कर लेते हैं। आइए हम हमारा प्रैक्टिकल लिखते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारा क्लास डिक्लेरेशन करना है। तो उसकी सिंटैक्स क्या थी? Public class class file name. तो यहाँ पर मैं क्लास फाइल नेम दे देती हूँ पब्लिक क्लास डेमो। फिर कर्ली ब्रेसेस कर देना है। फिर हमें हमारी मेन मेथड लिखनी है। तो मेन मेथड हमारी क्या थी? Public static void main, round bracket में लिखना है कैपिटल एस स्ट्रिंग। ठीक है, चलो हम देखते हैं कि स्मॉल एस करें तो क्या आता है। ठीक है, तो हम स्मॉल एस करते हैं, स्ट्रिंग स्ट्रिंग आर्ग्स, फिर स्क्वायर स्क्वायर ब्रैकेट। आप ये स्क्वायर ब्रैकेट को कहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर भी लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर भी लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ भी लिख सकते हैं, यहाँ भी लिख सकते हैं, ठीक है। फिर फिर से करली ब्रेसेस कर देते हैं। हमने क्या सीखा था कि मेन मेथड के अंदर हमें सारे के सारे लॉजिक्स लिखने हैं, ठीक है। मतलब कि मेन मेथड के अंदर ही हमें हमारा प्रोग्राम लिखना है। तो मुझे सिंपल कोई सेंटेंस प्रिंट करवाना है तो मैं उसके लिए यूज़ करूँगी system dot out dot print L N, ठीक है। तो सिस्टम में एस कैपिटल होता है, लेकिन मैं आपको दिखाती हूँ कि स्मॉल करते हैं तो क्या एरर आती है। तो system dot out dot print L N भी मैं नहीं लिख रही हूँ, क्योंकि आपको बताती हूँ कि एल एन ना लिखने से हमारा कोड कितना गंदा दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ hello Y C C team, hello Y C C team, last में semicolon, system dot out dot print. फिर से मैं कोई सेंटेंस प्रिंट करवाती हूँ, my name is Sonali Patel, फिर से और लास्ट में सेमीकॉलन, ठीक है। अब करली ब्रेसेस क्लोज कर देते हैं। मैंने अभी प्रोग्राम रन सेव नहीं किया इसीलिए इतना गंदा दिख रहा है, ओके। तो अब हम हमारा प्रैक्टिकल को सेव करते हैं। तो सेव एज में जाके ई ड्राइव में मैंने एक फ़ोल्डर बना रखा है जावा सोनाली करके, तो आप देख सकते हैं। इसमें हम लिखते हैं, मुझे कोई भी नाम देना है मैं दे देती हूँ, पी वन डॉट जावा। मेरा मूड हुआ कि मैं पी वन डॉट जावा लिख दूँ, तो आप देख सकते हैं मेरा प्रैक्टिकल सेव हो चुका है। कंट्रोल एस कर देना है। फिर हम हमारे फोल्डर में चले जाएंगे। ई ड्राइव में जाके कौन सा फोल्डर था, जावा सोनाली नाम का, ये आप देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हमें लिखना है सी एम डी, लिख दिया सी एम डी। अब हम करते हैं रन। तो रन करने के लिए कुछ कमांड्स थे, जावा सी, फाइल नेम क्या था हमारा, पी वन डॉट जावा। तो देख सकते हैं कितनी सारी एरर आई, देख सकते हैं आप। तो कोई class demo is public should be declare in a file name demo dot Java. तो मैंने कहा था कि फाइल नेम और क्लास फाइल नेम दोनों ही सेम होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पर क्या किया, पी वन फाइल का नेम दे दिया और डेमो क्लास फाइल का नेम दे दिया। तो अब हम यहाँ पर पी वन कर देते हैं, पी वन करके कंट्रोल एस कर देते हैं। फिर से हम चले जाते हैं हमारे सी एम डी में, फिर से हम रन करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो फर्स्ट एरर थी डेमो वाली वो चली गई है। दूसरी एरर क्या आ रही है कि कैपिटल, आपने जो आपकी मेन मेथड डिक्लेयर की उसमें आपने जो स्ट्रिंग लिखा है वो आपका कैपिटल होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया था, स्मॉल एस किया था, तो एरर आई। तो हमें यहाँ पर क्या कर देना है, कैपिटल एस कर देना है। तो कैपिटल एस करके कंट्रोल एस कर देना है। फिर हम फिर से हमारे सी एम डी में चले जाते हैं, फिर से कोड को रन करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि दूसरी वाली भी एरर चली गई है। अब कौन सी एरर शो हो रही है कि सिस्टम, ये वाली लाइन, तो ये वाली लाइन में हमने कौन सा रॉन्ग लिखा था कि सिस्टम में एस स्मॉल लिखा था। हमें क्या करना है, एस कैपिटल करना है। तो सिस्टम में एस कैपिटल कर देते हैं, ठीक है, कर दिया। अब हम कंट्रोल एस कर देते हैं। एल एन की कोई एरर नहीं होती, वो सिर्फ कोड को अट्रैक्टिव बनाता है, ठीक है। मैंने अभी एल एन नहीं लिखा तो मैं आपको बताती हूँ कि कोड कैसा दिखता है हमारा एल एन के बिना। तो फिर से हम रन कर देते हैं, तो हमारी कोई भी एरर नहीं आई है, हमारी सारी की सारी एरर्स सॉल्व हो गई है। तो हम फिर से लिखते हैं जावा स्पेस पी वन। तो आप देख सकते हैं कि मेरा आउटपुट एक ही लाइन में आया। आप देख सकते हैं, hello Y C C team, my name is Sonali Patel. मैंने नीचे डिफरेंट डिफरेंट लाइन में लिखा था, अलग से प्रिंट करवाया था, लेकिन मेरा आउटपुट में क्या आया, एक ही लाइन में पूरे का पूरा सेंटेंस प्रिंट हो गया। दोनों का दोनों दोनों का दोनों ही सेंटेंस एक ही लाइन में प्रिंट हो गए। तो इसके लिए हम एल एन लिखते हैं। तो आइए हम एल एन लिखते हैं ताकि हमारा कोड थोड़ा अट्रैक्टिव बने। कंट्रोल एस कर देना है आपको।
फिर से हम हमारा प्रैक्टिकल रन करते हैं। फिर से आपको लिखना है जावा स्पेस पी वन। तो आप देख सकते हैं कि दोनों के दोनों ही अलग लाइन में आ गए, ठीक है। ये थोड़ा अच्छा लगता है कोडिंग में, तो इसीलिए एल एन का यूज़ होता है लाइन ब्रेक करने के लिए, यानी कि लाइन में एक अलग न्यू लाइन पे जाने के लिए एल एन का यूज़ होता है। तो आज आपने क्या सीखा? पूरा का पूरा स्ट्रक्चर सीखा, पहले क्लास डिक्लेरेशन सीखा, फिर मेन मेथड सीखी और मेन मेथड के अंदर हम पूरा का पूरा लॉजिक्स लिखते हैं वो सीखा। फिर ध्यान रखने की कौन सी बात सीखी कि क्लास फाइल नेम और फाइल नेम दोनों को दोनों ही सेम होने चाहिए। फिर स्ट्रिंग में एस कैपिटल होना चाहिए और सिस्टम में एस कैपिटल होना चाहिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आपको लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं तो please like share and subscribe कर देना। और आपको कोई भी डाउट्स है या कोई सजेशन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you for the watching.
आगे के वीडियोस देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for the watching. आप सभी को जय सिया राम।